कि यह इनका मजार है यहां पे दो लाज यह इनका मजार vielen चेकर दो इनका मजाया जटातों हेलो गाईज कैसे हैं आप लोग तो स्वागत है तो आज है다 और यहां पे वैंगलॉर में इतना मजा आ रहा है मुझ्छे यहां पे आप देख सकते हो गाइस इतना ठंदा ठंदा हवा चल रहा है यह आप देखो अभी जो है हम लोग चलते हैं एक मस्जिद पे वहां उपर मस्जिद भी है और एक मजार तो आप लोगों को वलोग में तो इस तरह का मौसम है आज बैंगलोर में आप देख सकते हो कितना प्यारा लग रहा है यह बादल और आगे है एक बड़ा सा पहार और इधर से आ रहा है सूरज की रौशनी यह आप देख सकते हुए पूरा मौसम सुहाना है यह तो गाइस हम बस मजार पर पहुंचने ही वा ख्वाजा गरीब नवास के कोई रिष्टेदार है उनका यह मजार है तो जस्थ हमारे आगे है मजार और मैं दिखाता हूँ आप लोगों को तो गाइज यह पीछे का है यह बैक साइट का है और मैं फ्रॉंट से आप लोगों को दिखा दा हूँ काफी प्यारा है यह मस्जिद है और आगे मजार भी है और यहां से अंट्री दिखाना चाहता हूँ आप लोगों को यहां पचानता ने हुए इसके अंदर ही है उनका तो मैं अंदर भी दिखाऊंगा लेकिन यह बाहर से कुछ इस तरह का दिखता है देख सकते होगा और मैं वहादी मजार के था मजार है यह देखू गाइज यह इनका मजार है यहां पे दो मजार देखिए और देखिए यहां दिवारों पे उर्दु में दिखा हुआ अपर सकते हैं और यहां पे तुछ पिस्ते हैं को मजार है और यहां पे हरा घंडा इसलामी घंडा और जश्ट यहां पे हैं मस्जिद यहां देख सकते हो यह मजार पे मस्जिद बना हुआ है काफी प्यारा है यह मस्जिद और वहां पे यह मदर्शा इसमें बच्चे लोगती पढ़ाई भी होती है और यहां से प्रॉपर मजारा पे लेगी पिलावाई यह में भी खाने जाए हुआ है कि पता नहीं मुझे जाने देंगे या नहीं आपकोस जाने देंगे कि मैं मुश्ली हो तो गाइस मैं हूँ अभी मस्जिद के अंदर और प्रॉपर एक बार मैं आप लोगों को घुमा करके पूरा दिखा देता हूँ कि मस्जिद में क्या-क्या चीज रखी हुई होती है और यहां पे मस्जिद के अंदर जो है नमाज अदा किया जाता है तो मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ आप लोग देखो आप लो नमास आपके लिए मेंबर है इसे मेंबर कहा जाता है और यह माइक आजान देने के लिए और यह देख सकते हो आप टाइम हो रहा है भी शे बजने में पंद्रे मिनट बाकी है और कुछ इस तरह से डिजाइन किया गया है यहां पे मस्जिद का और उपर का पी तुलाइस यह बुनबद उपर में लगा हुआ है यहां पे नमास परने के लिए इसे मुसल्ला कहा जाता है यह बिछाया हुआ है पूरे में देख सकते हो गाज कितना प्यारा लग रहा है अब देख सकते हैं वह कितना वड़ा देख्चा है उसे लंगड कहा जाता है उसी में बंता है यहां पे और जितने मीग आते उने सभी वो खिलाया जाता है तो गाइज मजार के अंदर का और मस्जिद के अंदर का व्यू मैंने प्रॉपर आप लोगों को दिखा दिया है तो अपरोक्स यहां पर मुझे आते हुए एक घंटा होने वाला है तो अभी हम लोग चलते हैं बाहर और उसके बाद इस व्लॉग को एंड कर देंगे क्योंकि मैंन का मौसम इतना अंधेरा होने लगा है यहां पर आज काफी तेज बारिस आने वाली है और यह मस्जिद काफी प्यारा लगता है गाइस मुझे तो काफी अच्छा लगा आप लोगों कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना तो बाहर से कुछ इस तरह का दिखता है नजारा जो की काफी मजा आ रहा होगा आप लोगों को देखने में और हाइवे के जश्ट बगल में यह देखो गाइस इधर हाइवे और मौसम देखो गाइस मैं आया था तो धूप था बिलकुल और अभी एक घंटे में यहां पे कितना ज्यादा अंधेरा हो चुका है और बारिश जो है आने बाद में तो गाइस मैं आ चुका हूँ अभी मजार से बाहर और यह रहा हाइवे और इधर का मौसम काफी सुहाना हो गया और भी ज्यादा कि यहां पे हो चुका है बिलकुल अंधेरा यह आप देख सकते हो मैं आया था तो धूब था काफी तेज और अभी एक घंटे में काफी ज्यादा अंधेरा हो चुका है तो मैं इस व्लॉग को ज्यादा लंबा नहीं करूँगा और उमिद करता हूँ कि इस व्लॉग में आप लोगो काफी मजा आया होगा अगर अच्छा लगाओ तो व्लॉ सब्साम डेको गईज